हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to organised knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम गतिविधि पत्रक करेंगे नंबर सात, ठीक है। ये आपका जो Reading कैंपेन है, पठन अभियान है बच्चों, उसी के तहत क्रम संख्या सात ये ये गतिविधि पत्रक आपको दिया गया है राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की ओर से। और ये जो गतिविधि पत्रक है आपके लिए twenty fourth of January two thousand twenty two के लिए शेड्यूल की गई है। आज का जो कार्यपत्रक है बच्चों वो आपका Hindi जो है उससे रिलेटेड है, ठीक है। तो जैसा कि आपको एक सर्कुलर भी मिला होगा या आपके टीचर्स ने आपको बताया होगा कि हंड्रेड डेज़ का आपका एक Reading कैंपेन रहेगा। उसी के तहत पिछले वर्कशीट में आपको बच्चों Hindi की, इंग्लिश की और मैथ्स की वर्कशीट दी गई थी, ठीक है। और इसी के चलते अब आपको यहाँ पर इस वीक में भी यही वर्कशीट दी गई है जो आपको बहुत अच्छे से समझनी है, उनको पढ़ना है, रीड करना है। और जैसे कि अगर आज की वर्कशीट की हम बात करें तो आज की वर्कशीट आपको अपनी Hindi की कॉपी में करनी है या आपने जो जेनरिक कॉपी बना रखी होगी ना जिसमें आप सारी वर्कशीट्स करते होगे तो उसमें जो है आप इस वर्कशीट को कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ने नहीं लगा रखी है कॉपी तो आप इसको Hindi की कॉपी में कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज पढ़ते हैं कि आज जो है जो कहानी दी गई है वो कौन सी कहानी है। तो आज हम पढ़ेंगे शेर और चूहे की कहानी जो आपने पहले भी पढ़ी हुई है। और वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है आपको बच्चों, बहुत ही अच्छी सी एक कहानी दी गई है शेर और चूहे की। इससे पहले भी आपने ये कहानी ज़रूर पढ़ी होगी, ठीक है। तो देखिए शेर और चूहे की कहानी पढ़ेंगे और आपको ये दो दो बार पढ़ना है बहुत अच्छे से। इसमें जो शब्द दिए गए हैं, जो वाक्य दिए गए हैं, उनको बहुत अच्छे से आपको दो दो बार इनको पढ़ना है। एक शेर एक पेड़ के नीचे सो रहा था, ठीक है। एक शेर एक पेड़ के नीचे सो रहा था। अचानक एक चूहा छेद से बाहर आया और शेर के शरीर पर कूद गया, ठीक है। शेर ने क्या किया? शेर ने उसे पकड़ लिया। उसके बाद क्या हुआ? लेकिन कुछ सोच के बाद उसने उसे मुक्त कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, शेर ने चूहे को पकड़ लिया लेकिन उसने कुछ सोचा और उसने उसे मुक्त कर दिया। अब यहाँ पे ये नहीं दिया गया है कि उसने क्या सोचा, क्या सोचकर उसने जो है चूहे को छोड़ दिया। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे हुआ होगा कि जब चूहा जो है शेर चूहे को खाने वाला होगा तो चूहे ने ज़रूर शेर को कहा होगा कि मैं तो बहुत छोटा सा हूँ और मुझे खाने से आपका इतना बड़ा पेट भी नहीं भरेगा, इसलिए मुझे आप छोड़ दो। अगर आपकी भविष्य में कभी ज़रूरत होगी तो मैं आपकी सहायता ज़रूर करूँगा। ऐसा जो है चूहे ने यहाँ शेर को कहा होगा। फिर शेर को दया आ गई होगी चूहे की बातों पर और उसने उसे छोड़ दिया होगा।
उसके बाद क्या हुआ? चूहे ने शेर को धन्यवाद दिया और कहा कि वह एक दिन शेर की मदद करेगा। उसके बाद फिर क्या होता है एक दिन? एक दिन शेर जो है वो जाल में फंस जाता है। ठीक है, जाल में फंस गया। और फिर क्या हुआ? चूहा वहाँ आ गया और उसने जाल को काट दिया। शेर ने क्या किया? शेर ने चूहे का शुक्रिया किया। अब हम इसको एक बार फिर से जो है Reading करेंगे इसकी। देखिए क्या हुआ, एक शेर एक पेड़ के नीचे सो रहा था। अचानक एक चूहा छेद से बाहर आया और शेर के शरीर पर कूद गया। शेर ने उसे पकड़ लिया, लेकिन कुछ सोच के बाद उसने उसे मुक्त कर दिया। चूहे ने शेर को धन्यवाद दिया और कहा कि एक दिन वह शेर की मदद करेगा। एक दिन शेर जाल में फंस गया। चूहा वहां आ गया और उसने जाल को काट दिया। शेर ने क्या किया? शेर ने चूहे का शुक्रिया अदा किया। ठीक है, और इस तरह से जो है उसने उसकी मदद भी की। अब यहाँ पे इस कहानी के आधार पर आपको बताना है शेर ने चूहे को क्यों छोड़ दिया। तो ये दो तो हमें प्रश्न दिए गए हैं और एक यहाँ पर आपको दिया गया है अपनी कल्पना से शेर और चूहे का चित्र आपको बनाना है। शेर ने चूहे को क्यों छोड़ दिया? तो चूहे ने शेर को कहा होगा कि मैं बहुत छोटा हूँ और मेरे खाने से आपका पेट नहीं भरेगा और अगर मेरी कभी भी आपको सहायता पड़ी तो मैं भविष्य में आपकी सहायता ज़रूर करूँगा। तो चूहे पर दया करके शेर ने उसे छोड़ दिया। तो ये आंसर आप लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए, शेर ने चूहे को शुक्रिया क्यों कहा? तो चूहे ने जाल को काट कर शेर की जान बचाई, इसलिए शेर ने चूहे का शुक्रिया किया। ये आप आंसर लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए, अपनी कल्पना से शेर और चूहे का चित्र बनाइए। तो आपको जो है शेर और चूहे दोनों का क्या बनाना है? चित्र बनाना है। तो बच्चों कुछ इस तरह से आपको जो है शेर का चित्र बनाना है और इसमें रंग भरना है। तो आपको दिया गया जैसे चित्र दिया गया है ना, ऐसे ही आपको बनाने की कोशिश करनी है और फिर इसमें रंग भरना है। तो ये तो हो गया आपका, ऊपर लिख देंगे शेर का चित्र, ठीक है, ऐसे लिख देंगे शेर का चित्र। और यहाँ से आप बना लेंगे चूहे का चित्र। तो ये हो गया आपका चूहे का चित्र और वो हो जाएगा आपका शेर का चित्र। तो इस तरह से दोनों में आपको सुंदर से रंग भरने हैं और अपनी टीचर के पास इस वर्कशीट को सेंड करना है। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की बच्चों Hindi की activity sheet, ठीक है। I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो प्यारे बच्चों आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thanks for watching, have a nice day.